दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Health id Card यानी कि ABHA Card कैसे बनाते हैं अपने मोबाइल या लैपटॉप से। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर टाइप करना है NDHM। Type करने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर वाले वेबसाइट पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अगर आप डायरेक्ट इसी पेज पर आना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इसी पेज पर आ सकते हैं। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला यूजिंग आधार, दूसरा यूजिंग ड्राइविंग लाइसेंस। अगर आप आधार कार्ड से बनाना चाहते हैं तो यूजिंग आधार पर क्लिक करना है। अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस से बनाना चाहते हैं तो यूजिंग ड्राइविंग लाइसेंस पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर फिल करना है। उसके बाद I agree पर क्लिक करना है। उसके बाद I am not a robot पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप कोई भी मोबाइल नंबर फिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी फिल करना है। अगर आप ईमेल आईडी फिल नहीं करना चाहते हैं तो स्किप फॉर now पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी फिल कर लेता हूँ। ईमेल आईडी फिल करने के बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके ईमेल आईडी पर ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करते ही आभा नंबर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। आभा नंबर मैसेज में भी आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद लिंक आभा एड्रेस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, do you have an existing ABHA address. अगर आपके पास आभा एड्रेस है तो यस कीजिए, अगर नहीं है तो नो पर क्लिक कीजिए। उसके बाद sign up for ABHA address पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपका प्रोफाइल डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आभा एड्रेस फिल करना है। सजेशन में भी आपको आभा एड्रेस देखने को मिल जाएगा, इसी को आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद क्रिएट एंड लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंग्रेचुलेसन का मैसेज देखने को मिल जाएगा। उसके बाद go back your ABHA number account पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला मोबाइल, दूसरा आभा नंबर। अगर आप मोबाइल नंबर से लॉगिन करना चाहते हैं तो मोबाइल पर क्लिक कीजिए। अगर आप आभा नंबर से लॉगिन करना चाहते हैं तो आभा नंबर पर क्लिक करिए। तो मैं आभा नंबर पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आभा नंबर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का केवल ईयर फिल करना है। उस, उसके बाद I am not a robot पर क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला OTP on mobile number linked with Aadhaar OTP on mobile number, दूसरा linked with your ABHA number. अगर आप आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी मंगाना चाहते हैं तो पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अगर आप आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी मंगाना चाहते हैं तो दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका Health id card यानी कि ABHA Card आ जाएगा। ABHA Card को डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड Abha Number Card पर क्लिक करना है। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक करना है। आपका ABHA Card डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से ओपन करके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से आप Health id Card यानी कि ABHA Card बना सकते हैं अपने फ़ोन से। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।